हेलो बच्चों, आज हम हिंदी संचय में पाठ आठ, हार की जीत के विषय में अध्ययन करेंगे। ये एक कहानी है जिसके अंदर एक ऋषि और एक घोड़े की गहरी मित्रता थी, यानी कि ऋषि ने एक घोड़ा रख रखा था अपने पास में, जिसे वह अपने पुत्र के समान प्यार देते थे। इस पाठ को पढ़ने से पहले हम इस पाठ के शब्दार्थ को पढ़ेंगे। नाई का अर्थ होता है तरह, कंगला का मतलब होता है गरीब, कीर्ति का अर्थ होता है यश, चाप का अर्थ है ध्वनि या आवाज़, अर्पण का अर्थ होता है न्योछावर, सहस्त्रों का मतलब होता है हजारों, अस्तबल का मतलब होता है घुड़साल या घोड़े को रखने की जगह, मिथ्या का अर्थ होता है झूठ, प्रयोजन का अर्थ होता है अर्थ, विस्मय का अर्थ होता है आश्चर्य। तो हमने इस पाठ के शब्दार्थ को पढ़ लिया है। अब हम इस कहानी को पढ़कर इस पाठ में घोड़े घोड़े और ऋषि के प्रति पुत, पिता पुत्र के समान प्रेम को दर्शाया गया है। इसे पढ़कर हम समझते हैं कि किस प्रकार घोड़ा चोरी हो जाने पर ऋषि की जो हालत होती है वो इसमें बताया गया है। तो आज हम इस पाठ को पढ़कर इसको समझते हैं। माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर जो आनंद आता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। यानी जिस प्रकार माँ अपने बेटे को प्रेम करती है, उसी तरह किसान को अपना खेत लहलहाता हुआ हरियाली जो अच्छी दिखाई देती है, उससे उस किसान को आनंद आता है। उसी तरह से जो बाबा भारती थे, उनको अपना घोड़ा देखकर आनंद आता था। भगवत भजन से जो समय बचता था, वह घोड़े को अर्पण हो जाता था। भगवत भजन यानी भगवान के भजन से जो उनका समय बच जाता था, उस, उसके बाद वो घोड़े को संभालने में उस समय को खर्च करते थे। वह घोड़ा बहुत सुंदर व बलवान था, यानी उनके पास जो घोड़ा था वह बहुत ही सुंदर था, दिखाई देने में बहुत सुंदर था और बहुत ही ताकतवर था। उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में न था, यानी उसके बराबर का जो घोड़ा किसी पूरे इलाके में नहीं था। बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते थे, यानी उस घोड़े का नाम सुल्तान था। अपने हाथ से खरहरा करते, खरहरा मतलब कंघा करते, लोहे के कंघे से उसे खुजालते, खुद दाना खिलाते और देख देख कर प्रसन्न होते। यानी सारा काम वो स्वयं खुद करते थे घोड़े का और उसे देखकर वो खुश हो जाते थे। उन्होंने रुपया, माल, असबाब, ज़मीन आदि अपना सब कुछ छोड़ दिया था, यानी उनके पास जितनी भी ज़मीन जायदाद थी वो उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया था। और यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी घृणा थी, यानी नगर में रहने भी उनको रहना उन्हें पसंद नहीं था। अब वो कहाँ रहते थे? गाँव की से बाहर एक छोटे से मंदिर में वो रहते थे और वहाँ पर ही भगवान का भजन करते थे।
और उनके मन में ये विचार था कि मैं सुल्तान के बिना नहीं रह सकता, यानी उनका जो घोड़ा था जिसका नाम सुल्तान था उसके बिना वो नहीं रह सकते थे। ऐसी भ्रांति यानी कि ऐसी अंदेशा उनके मन में हो गया था। वे उसकी चाल पर लट्टू थे, यानी वो जिस तरह से दौड़ता था वो उस पर वो मोहित थे। कहते ऐसा चलता जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो, यानी घोड़ा इस प्रकार चलता था जिस प्रकार मोरा, मोर जो होता है वो बादल छाए हुए देखने पर वह नाचने लगता है, उसी प्रकार उनका घोड़ा भी चलता हुआ दिखाई देता था। और जब तक संध्या समय सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर न लगा लेते तो उन्हें चैन नहीं आता था। यानी शाम का समय जब होता था तब वह घोड़े पर बैठकर आठ दस मील का चक्कर लगा लेते थे, तब तक उन्हें आराम नहीं मिलता था। खड़क सिंह उस इलाके का प्रसिद्ध डाकू था, यानी वहाँ पर एक डाकू था उसका नाम था खड़क सिंह। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। धीरे धीरे सुल्तान की कीर्ति उनके कानों तक भी पहुँची, यानी सुल्तान किस तरह का घोड़ा था वो सारी कीर्ति उस डाकू के कान तक भी पहुँची। उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो गया, यानी डाकू उस घोड़े को दे, देखने के लिए बेचैन हो चुका था। वह एक दिन दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुँचा और नमस्कार करके बैठ गया, यानी डाकू जो था वो बाबा भारती के आश्रम में चला गया घोड़े को देखने के लिए। बाबा भारती ने पूछा, खड़क सिंह क्या हाल है, यानी तुम्हारे क्या हाल हैं। खड़क सिंह ने सिर झुकाकर उत्तर दिया, आपकी दया है, यानी आपकी कृपा मुझ पर है, सब अच्छा है। फिर बाबा भारती उससे पूछते हैं डाकू से, कहो इधर कैसे आए? सुल्तान की चाल खींच लाई, यानी कि आपका जो घोड़ा है उसकी जो चाल है वो मुझे यहाँ तक लेकर आई है। विचित्र जानवर है, यानी अनोखा ये जानवर है, देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे, ऐसी बात खुद बाबा भारती ने डाकू से कही। तो डाकू कहता है, मैंने भी बड़ी प्रशंसा सुनी है, घोड़े की बड़ी बहुत तारीफ सुनी है, उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी, ऐसा डाकू कह, ऐसा बाबा भारती डाकू से कहने लगे। और डाकू कहता है, कहने कहते हैं देखने में भी बहुत सुंदर है। तो बाबा भारती बोलते हैं, क्या कहना, जो उसे एक बार देख ले उसके हृदय में उसकी छवि अंकित हो जाती है, यानी जो व्यक्ति उस घोड़े को एक बार देख लेता है तो वो उसके हृदय में उसका चित्र अंकित हो जाता है, यानी कि वो उसे भुला नहीं पाता है। बहुत दिन से अभिलाषा थी। अब डाकू बोलता है कि बहुत दिन से ऐसी इच्छा थी, आज उपस्थित हो सका सका हूँ, यानी कि बहुत दिनों से घोड़ा देखने की मेरी इच्छा थी, लेकिन मैं आज आपके सामने आ सका हूँ।
अब क्या होता है, बाबा भारती और खड़क सिंह दोनों अस्तबल में जाते हैं जहाँ पर उन्होंने सुल्तान को रख रखा था। बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से, यानी अभिमान से उन्होंने अपना घोड़ा दिखाया। खड़क सिंह घोड़ा देखकर आश्चर्य से, उसने सहस्त्रों घोड़े देखे थे, यानी डाकू ने हजारों घोड़े देखे थे, परंतु ऐसा बांका घोड़ा उसकी आंखों से कभी नहीं गुजरा था, यानी इतना सुंदर घोड़ा उसने कभी भी नहीं देखा था। सोचने लगा भाग्य की बात है, यानी किस्मत की बात है, ऐसा घोड़ा खड़क सिंह के पास होना चाहिए था, यानी ऐसा घोड़ा डाकू के पास होना चाहिए था, लेकिन यह घोड़ा किसके पास है? साधु के पास है। इस साधु को ऐसी चीज़ों से क्या लाभ, यानी क्या फ़ायदा हो सकता है। कुछ देर तक आश्चर्य से चुपचाप खड़ा रहा, यानी कुछ देर तक तो वह हैरानी से चुपचाप वहीं पर खड़ा रह गया। इसके बाद उसके हृदय में हलचल होने लगी, यानी उसके हृदय में तूफान उठने लगा। बालकों की सी अधीरता, यानी बालकों की जो बेचैनी होती है जानने की, परंतु वो बोलता है कि परंतु बाबा जी इसकी चाल ना देखी तो क्या देखा, यानी इसको दौड़ता हुआ मैंने नहीं देखा तो क्या देखा। तो बाबा जी भी मनुष्य ही थे, अपनी वस्तु की प्रशंसा यानी कि तारीफ सुनकर वो दूसरे के मुंह से सुनने के लिए उनका हृदय अधीर हो गया था, यानी दूसरे के मुंह से वो अपने घोड़े की तारीफ सुनना चाहते थे, उनका मन बेचैन हो रहा था। अब घोड़े को खोलकर वो बाहर ले गए। घोड़ा वेग से उड़ने लगा, यानी तेजी से हवा में तेजी से उड़ने लगा उनका घोड़ा। उसकी चाल देखकर खड़क सिंह के हृदय पर सांप लौट गया, यानी खड़क सिंह आश्चर्यचकित हो गया। वह डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर वह अधिकार समझता था, यानी खड़क सिंह ने एक बार घोड़ा देख लिया, उसे पसंद आ गया, तो जो चीज़ उसे पसंद आ गई वो उसे ज़बरदस्ती छीनना चाहता था, यानी वह चीज़ उसे चाहिए ही, ऐसा वो मानता था। तो उसके पास जो बाहुबल भी था और आदमी भी थे, यानी उसके पास ताकत भी थी और बहुत सारे डाकू भी थे। जाते जाते उसने कहा, बाबा जी मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूंगा, यानी वो जाते हुए बोल कर गया कि मैं ये घोड़ा आपको आपके पास नहीं रहने दूंगा, आपसे छीन लूँगा। अब ये बात जैसे ही बाबा भारती सुनते हैं तो वो डर जाते हैं कि कहीं डाकू उनका घोड़ा छीन न ले। उन्हें सारी रात नींद न आती, यानी पूरी रात वो इसी बारे में सोचते रहते और सारी रात अस्तबल की रखवाली करने में कटने लगी, यानी उनकी सारी रातें घोड़े की रखवाली करने में बीतने लगी। प्रतिक्षण यानी हर क्षण उन्हें खड़क सिंह का डर लगा रहता था, परंतु कई मास बीत गए, यानी कई महीने बीत गए और वह डाकू घोड़े को चुराने नहीं आया। बाबा भी बहुत रखवाली कर रहे थे घोड़े की, लेकिन डाकू वहाँ नहीं आया। यहाँ तक कि बाबा भारती कुछ असावधान हो गए, यानी उन्होंने असावधानी बरत ली कि शायद डाकू नहीं आने वाला है घोड़ा चुराने के लिए, तो वो उन्होंने रखवाली रखवाली करना छोड़ दिया। और ये जो डर था वो एक सपने के तरह वो झूठ समझने लगे। शाम का समय था, बाबा भारती सुल्तान की पीठ पर सवार होकर घूमने जा रहे थे।
इस समय उनकी आंखों में चमक थी, यानी जब वो अपने घोड़े पर घूम रहे थे तो उनकी आंखें चमक रही थी और मुख पर, यानी उनके मुंह पर प्रसन्नता दिखाई दे रही थी। कभी घोड़े के शरीर को देखते तो कभी उसके रंग को और कभी मन में फूले नहीं समाते थे, यानी सभी जगह से वो घोड़े को देखते हुए वो खुश हो रहे थे और वह घूमने निकले थे घोड़े पर। इस तरह बाबा अपने घोड़े पर बैठकर शाम के समय घूमने निकले थे। इस पाठ की आगे की घटना हम इस पाठ के वीडियो के भाग दो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।